हलो फ्रेंड, वेलकम तो दे चैनल, फार्मेसी डिशनरी, आज हम इस वर्ड का मतलब देखने वाले हैं, वो हमारे फार्मकोलोजी, फार्मसोटिक्स के इंस्टूमेट्स में काफी ज्यादा यूज किया जाता है, यह है आपका थर्मोस्टेट डिवाइस, थर्मोस्टेट डि मशीन पे 90 degree centigrade के temperature set करके रखा है, तो कुछ दिर बाद वो temperature बढ़ते बढ़ते 100 से उपर चला जाएगा, या अगर मशीन बंद हो गई तो दीरे-दीरे कम होता चला जाएगा, तो इसको कैसे अवाइड करे, इसके लिए हम लिए लिए थर्मोस्टेट, तो जैसे ही temperature आपका 90 से उपर के और बढ़ेगा, ये मशीन आटमेटली स्विच आफ हो जाएगा, और जैसे ही temperature 90 से कम होने लगेगा, क्योंकि स्विच आफ हो गया है, वह वापस से स्कार कर देगा, तो यही इसका principle है, इसकी कई सार एक्जामपल हम अपने घर में देख सकते हैं, सबसे कॉमन है आपका electric प्रेस, जहां पर आप temperature को सेट करते हैं, कोई भी मलेज आप सिंथेटिक पर यूज कर रहे हैं, आपके नाइलोन पर सेट कर रहे हैं, तो बहुत कम temperature जरूद पड़ती है, जैसे ही temperature इंक्रीज होता है, एक कट की आवाज आती है, और जो आपका electric प्रेस है, वो बं बंद हो जाता है, और फोई दिर के लिए वो इस निकेटर बंद हो जाएगा, रखे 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 रखे, फिर ठंडा होगा, फिर से चलू हो जाएगा, फिर को इसके अंदर thermostate होता है, इसे आप उस heater के अंदर, उस geezer के अंदर भी देख सकते हैं, तो simply कह लीजे, एक ऐसा आटो के डिवाइस योकी temperature को उसी point पे fix करके रखने में मदद करें, जिसे आपने set किया है, जादा हो तो बंद हो जाएगा, कम हो जाएगा, तो वापा से start हो जाएगा, फिर मिलाकर के temperature मिंटेन रहे, यही डिवाइस का नाम है thermostatic या thermostate device, thank you so much for watching इस वीडियो, नमस्कार एक चेड़